हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे दोस्तों। स्वागत है sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज हम फिर से लेके आ गए हैं मैथ की एक नई क्लास, ठीक है, mathematics की। आज हम बात करेंगे दोस्तों number system के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है vanrakshak, vanpal, patwar, एसआई की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, patwar की कर रहे हैं, vanrakshak की कर रहे हैं, vanpal की कर रहे हैं, इसके अलावा दोस्तों आप जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के हो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हो, तो उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। बिल्कुल आराम से हम लोग पढ़ेंगे number system, बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है दोस्तों, समझोगे ना तो आज की इस वीडियो में मैं तुम्हें रामबाण एक ट्रिक बता दूंगा। तुम्हें इस वीडियो को देखने के बाद में number system में कोई दिक्कत नहीं आएगी, इस बात की गारंटी मैं लेता हूं, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना दोस्तों, चुटकियों में हल सीखेंगे। बिल्कुल दोस्तों चुटकियों में हल सिखा दूंगा और गणित करना आपके लिए आसान होगा। जो भी मैंने लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, ठीक है। आज है number system का पार्ट फर्स्ट, ठीक है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं number system के बारे में, वन बाई वन हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। उससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों मैं बात उठाता हूँ, बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे, ठीक है ना। नंबर क्या होते हैं? नंबर आपको पता है संख्या होती है सर जी, संख्या होती है, उसको हम नंबर बोलते हैं, ठीक है। मान लिया संख्या होती है, ठीक है। संख्या जैसे कि दो, तीन, चार, पाँच, सोलह, अट्ठाईस, पैंतीस, ये क्या है? ये एक संख्याएं हैं, है ना दोस्तों। तो संख्या आपसे कोई डेफिनेट यूं पूछ ले कि संख्या होती क्या है, है ना, मतलब यूं पूछ ले कि बताओ यार संख्या होती क्या है। आप कहोगे ऐसा मान जिसकी एक निश्चित वैल्यू होती है। जैसे दो है तो दो की निश्चित वैल्यू दो है, तीन है तीन की निश्चित वैल्यू तीन है, चार है चार की निश्चित वैल्यू चार है। तो ऐसी वैल्यू जो कांस्टेंट रहे, यानी कि लगातार वो निश्चित रहे, उससे हम लोग बोलते हैं नंबर, यानी कि संख्या। कोई भी ऐसा आंकड़ा जिसकी खुद की एक अपनी खुद की एक वैल्यू है, मान है। जैसे कि तेरह है तो तेरह की खुद की खुद में एक वैल्यू है तेरह, है ना। पंद्रह है, पंद्रह की खुद की खुद में एक वैल्यू है पंद्रह, ठीक है। जहां भी डाउट लगे दोस्तों कमेंट जरूर करना, ठीक है। अब देखो नंबर यानी कि एक डेफिनेट नंबर, डेफिनेट बोले तो निश्चित एक मान, एक मान ऐसा जिसकी वैल्यू निश्चित है, यानी कि मान जिसकी जो आधारित जो वैल्यू है, मान है, वो निश्चित है, यानी कि कांस्टेंट है, ठीक है। उसे हम लोग बोलते हैं संख्या। बहुत से लोगों को दोस्तों संख्या की डेफिनेशन नहीं पता होती, तो याद रखिएगा संख्या, ठीक है ना। ये मतलब अलग अलग होती है, पूर्ण संख्याएं भी होती है, अपूर्ण संख्याएं भी होती है, ठीक है। पूर्ण संख्याएं वो होती है जो पूरी पूरी विभाजित हो जाती है, है ना। अपूर्ण संख्याएं वो होती है जो पूरी पूरी विभाजित नहीं होती है। उसके बाद दोस्तों सम संख्याएं होती है, विषम संख्याएं होती है। ये होते हैं संख्या के प्रकार, ठीक है, number system के प्रकार। सम संख्याएं वो होती है जिनमें दो का पूरा पूरा भाग चला जाता है, और विषम संख्याएं वो होती है जिनमें दो का भाग दोस्तों पूरा पूरा नहीं जाता है, ठीक है ना। देखो दो का भाग पूरा पूरा, जैसे मैंने कह दिया दस, तो आप कहोगे सर दो पाँच दस, दो का भाग देके देखो दो पाँच दस, तो पूरा पूरा भाग चला गया, बोलोगे सर ये सम संख्या है। अब मैंने कहा सत्रह, सत्रह में देखो दो का भाग जाता है क्या, दो आठ सोलह, है ना, एक हासिल बची। अब हासिल एक बच गई, अब यहाँ पे कुछ नहीं है, हाँ पॉइंटों में तो चला जाएगा, दो पाँच दस, आठ पॉइंट पाँच आ जाएगा, लेकिन पूरा पूरा तो नहीं गया ना, पॉइंटों में गया ना। पॉइंटों का मतलब क्या है कि बीच का, जैसे एक और दो है तो मैं कह दूँ एक पॉइंट पाँच, तो एक पॉइंट पाँच तो इसके बीच का हुआ ना, ना ये इसका हुआ ना इसका हुआ, तो बीच का है तो बीच का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। सम संख्या में यानी कि पूरा होना चाहिए, तो दो हो या एक हो। तो जिसमें दो का भाग जाता है वो सम संख्या होती है, जिसमें दो का भाग नहीं जाता है प्यारे दोस्तों वो विषम संख्या होती है। संख्या क्लियर हुई दोस्तों? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे स्क्वायर के बारे में। स्क्वायर क्या होता है दोस्तों? वर्ग होता है। वर्ग का मतलब होता है घात बराबर दो, ठीक है ना, घात बराबर दो, यानी कि उसकी जो पावर है, उसकी जो पावर है वो दो होनी चाहिए। जैसे दोस्तों मैंने कह दिया कि चार के ऊपर दो लगा हुआ है, ठीक है। ये जो होता है ना दोस्तों, ध्यान से देखिएगा इसको, मैं अलग से दिखा रहा हूँ। ये जो होता है ये, इसे बोलते हैं घात, ठीक है ना, इसे बोलते हैं घात, और ये होती है संख्या, ठीक है दोस्तों। देखो संख्या के ऊपर अगर संख्या आ जाए तो उसे हम लोग घात बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? घात बोलते हैं, ठीक है ना। अब देखो चार का स्क्वायर यानी कि चार की वर्ग दो, चार का वर्ग क्या होगा दोस्तों? तो चार का जो वर्ग है उसका मतलब है कि चार को दो बार गुना करो, चार गुना चार यानी कि सोलह, है ना। तो चार का जो वर्ग है वो कितना हुआ दोस्तों? सोलह हुआ चार का वर्ग, ठीक है। इसी तरह से मैंने कहा कि दस का वर्ग बताओ, तो सिंपल सा है, दस का वर्ग तो सौ होता है। कैसे? दस गुणा दस करोगे तो एक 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 कम एक, आसान ट्रिक देखो, एक एक कम एक और दो जीरो है तो दो जीरो और लगा दो, ठीक है। तो दस का स्क्वायर यानी कि वर्ग जो है दोस्तों, दस का जो वर्ग है वो कितना हो गया? सौ हो गया, ठीक है ना। इसी तरह से मैंने कह दिया, ध्यान से देखो दोस्तों, इसे मैंने कह दिया पाँच का स्क्वायर है। अब आपको याद नहीं है, मान लो स्क्वायर निकालना याद नहीं है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, बस गुणा कर देना है। पाँच गुणा पाँच, पाँच पाँचू पच्चीस, पहाड़ा आता है ना आपको दोस्तों, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पाँच पच्चीस, तो पाँच पाँच पच्चीस, पाँच का पाँच पे चला गया पच्चीस पे, ठीक है ना। इसी तरह से मैंने कह दिया छः का स्क्वायर बताओ भाई, अब फटाफट कह देना छिकू मिकू छत्तीस, कैसे आया देखो ध्यान से देखो, छः गुणा छः, छः का स्क्वायर यानी कि छः दो बार है, ठीक है ना। तो छः गुणा छः यानी कि छत्तीस, छिकू मिकू छत्तीस। कितना ही बड़ा क्यों ना हो दोस्तों, ट्रिक यही है। मैंने कह दिया बारह का स्क्वायर बताओ, अब बारह का स्क्वायर जिसको याद है वो तो कह देगा एक सौ चौवालीस होता है जी। अब ये कैसे आया एक सौ चौवालीस, करके देख लो, बारह गुणा बारह, ठीक है ना, बारह गुणा बारह, ये दो संख्याओं गुणा करना आता हो दोस्तों, नहीं आता भूल गए तो कोई बात नहीं। अब देखो देख लो यहाँ पे दो संख्याएं हैं, ऐसे गुणा करो, दो दूनी चार, दो एकम दो, गुणा में दो एकम दो और एक एकम एक, तो अब देखो अब इसको जोड़ दो तो दो चार का चार आ गया, दो दूनी चार और एक का एक, तो एक सौ चौवालीस। तो बारह का जो वर्ग है दोस्तों, जो बारह का जो वर्ग है वो कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है। कितना होता है दोस्तों, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर हुई। और तेरह का वर्ग अगर आ जाए तो कितना होगा, तेरह का वर्ग जो है दोस्तों कितना होता है, एक सौ उनहत्तर होता है। करके देखोगे ना आप तेरह गुना तेरह तो एक सौ उनहत्तर ही आता है। कितना आता है दोस्तों, एक सौ उनहत्तर आता है, ठीक है ना। अब देखो दोस्तों ये तो होगी स्क्वायर की बात। अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं, देखो दोस्तों आपको है ना कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी है ना तो एक से लेके तीस तक जो स्क्वायर हैं, जो वर्ग हैं, वो आपको याद रखने पड़ेंगे। एक से लेके तीस तक मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। यानी कि एक एक कम एक का स्क्वायर एक से लेके और तीस का स्क्वायर नौ सौ तक आपको जो है वो नंबर याद रखने पड़ेंगे, ठीक है ना। जैसे कि एक का स्क्वायर क्या होता है, दो का स्क्वायर क्या होता है, तीन का स्क्वायर क्या होता है, चार का स्क्वायर क्या होता है, पाँच का स्क्वायर क्या होता है, छः का स्क्वायर क्या होता है, सात का क्या होता है। ऐसे जैसे देखो एक का स्क्वायर एक, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का उनचास, ऐसे आपको याद रखने पड़ेंगे दोस्तों। एक से तीस तक आप याद रखोगे ना तो मैं गारंटी देता हूँ कितना ही बड़ा नंबर आ जाए आप उसका स्क्वायर आसानी से निकाल सकते हो। लेकिन पहला पड़ाव जो आपका है, पहला चरण जो है वो आपका ये है दोस्तों कि एक से लेके और तीस तक आपको वर्ग याद रखने हैं, ठीक है ना। कैसे, अब जैसे देखो सर हमें वर्ग बनाना नहीं आता, कैसे बनाएंगे। देखो एक रजिस्टर लो, उसमें ऐसे लिख दो, इधर एक दो तीन चार, इधर लिखो वर्ग, ठीक है ना, और यहाँ पे लिख दो एक चार नौ सोलह। तो कैसे पढ़ोगे, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह। अभी निकालते कैसे है, मैंने अभी अभी बताया, चार का वर्ग निकालना है तो चार गुना चार करेंगे, पाँच का वर्ग निकालना है तो पाँच गुना पाँच करेंगे, छः का वर्ग निकालना है तो छः गुना छः करेंगे, आठ का वर्ग निकालना है आठ गुना आठ करेंगे, बारह का वर्ग निकालना है बारह गुना बारह करेंगे। वर्ग का मतलब है जितनी घात होगी, यानी कि जितनी घात होगी बराबर उतना ही गुना होगा, उसी संख्या का उसी संख्या से उतनी बार गुना होगा। जैसे मैंने कहा पाँच की घात दो है तो पाँच का पाँच से ही दो बार गुना होगा, यानी कि उसी संख्या का उसी संख्या से दो बार गुना होगा, इसे बोलते हैं दोस्तों वर्ग, ठीक है ना। तो तीस का वर्ग बोले, तीस का वर्ग तो सिंपल है दोस्तों, जिसके पीछे जीरो आती है ना उसका सिंपल है। जैसे कि दस बीस तीस, इसका तो बिल्कुल सिंपल है। दस का वर्ग सौ, बीस का वर्ग चार सौ, इसको निकालने की ट्रिक बताऊं, दो दूनी चार और एक जीरो का वर्ग हो गया दो, तो दो जीरो आ गई, तीन तीन नौ और एक जीरो का वर्ग हो गया दो जीरो, है ना, तो नौ सौ, तीस का नौ सौ हो गया, बीस का चार सौ हो गया, दस का सौ हो गया, ये तो याद हो गया। देखो तीस का वर्ग निकालना है ना, तीस गुणा तीस। दोस्तों चिंता मत करो, बिल्कुल आराम से समझाऊंगा, बिल्कुल आपके ना मतलब दिमाग की जड़ों तक जाएगी ये बात। अब देखो तीन तीन नौ, पहली संख्या गुणा कर लो, दो जीरो, जीरो इंटू जीरो दो जीरो हो जाएगी, ठीक है ना। देखो तीन तीन नौ और जितनी जीरो है वो लिख दो, ठीक है। मैंने कह दिया तीन सौ का वर्ग निकालना है जी, फटाफट आपको याद है, एक तो आप गुणा करोगे, गुणा करने में टाइम लगेगा, सिंपल क्या करोगे, तीन तीन नौ, कितनी जीरो, एक दो तीन चार, चार जीरो लगा दी। अब आप कैलकुलेटर में निकाल के देख लो, गारंटी देता हूँ तीन सौ गुणा तीन सौ करो, नब्बे हजार ही उत्तर आएगा दोस्तों आपका स्क्वायर का, ठीक है ना। मैंने कह दिया हजार गुणा हजार, अब जिसको नहीं आता वो तो घबरा जाएगा, भाई ये क्या होगा, कुछ नहीं हुआ, एक की एक से गुणा करो एक, और कितनी जीरो है, एक दो तीन चार पाँच छः, फटाफट लगाओ एक दो तीन चार पाँच छः, लो जी ये आ गया वर्ग हमारा हजार का। कोई बड़ा मंत्र पढ़ना पड़ा क्या, नहीं ना। तो दोस्तों बिल्कुल मज़ेदार ट्रिक है ना। देखो एक से तीस तक आपको स्क्वायर याद रखना है, ठीक है। रजिस्टर लो, अभी के अभी रजिस्टर लो, उसमें एक तरफ ऐसे नंबर लिखो एक दो तीन चार पाँच, एक तरफ लिखो वर्ग और उस वर्ग को लिखो एक चार नौ सोलह पच्चीस, इस तरह मतलब उसके वर्ग ज्ञात करो, ठीक है। जहां आप अटक जाओ, मान लो अट्ठाईस के वर्ग पे आप अटक गए तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, रफ कॉपी में ना गुणा करके देख लो ऐसे करके, अट्ठाईस गुणा अट्ठाईस, तो आप इसको गुणा करोगे ना तो अट्ठाईस का वर्ग आपको ज्ञात हो जाएगा। लेकिन एक बार ही आपको ज्ञात करना है, उसके बाद आपको उसको परमानेंटली याद रखने लेना है ताकि पेपर में हमें गुणा करने के लिए टाइम बर्बाद नहीं करना पड़े। क्लियर दोस्तों? अब मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ दोस्तों बड़े नंबर के स्क्वायर निकालने की। देखो जितने भी आप आगे बड़े नंबर आते हैं ना, सौ या सौ से अधिक नंबर, वो एक से तीस की स्क्वायर के बीच में ही चलते हैं, इसलिए मैंने बोला है एक से लेके तीस तक की स्क्वायर आप याद कर लो, ठीक है दोस्तों। अब देखो सौ का वर्ग है तो सिंपल बात है, सौ का वर्ग यानी कि सौ का स्क्वायर तो ऐसे होगा, तो सौ के ऊपर दो जीरो है यानी कि एक दो तीन चार, तो दस हज़ार जो है वो सौ का स्क्वायर होता है। नहीं यही बात समझ में, देखो ध्यान से, सौ का स्क्वायर यानी कि सौ गुणा सौ, अब एक एक कम एक और कितनी जीरो है चार, तो एक दो तीन चार, चार जीरो लगाई और एक का एक आ गया, तो दस हज़ार जो है वो दोस्तों क्या है, सौ का वर्ग है। आगे बात समझ में, सौ का वर्ग जो है वो क्या है आपका दस हज़ार है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दो, अब आ गया एक सौ चार का वर्ग। अब आप पेपर में ऐसे लिखोगे ना एक सौ चार का वर्ग, उसके बाद ऐसे करोगे एक सौ चार गुणा एक सौ चार, तो उसमें क्या होगा दोस्तों, दिक्कत होगी आपको। कैसे दिक्कत होगी, अब इतनी इतनी करने में आपको इतना टाइम लग रहा है ना। लेकिन दोस्तों ध्यान से माइंड फ्रेश करके आप है ना एक जो मैं ट्रिक बताने जा रहा हूँ उसको सुन लेना, रामबाण ट्रिक है, स्क्वायर निकालने के आप बादशाह बन जाओगे, ठीक है ना। स्क्वायर आप मिनट में निकाल लोगे, कैसे निकालोगे देखो दोस्तों, सौ से जितना भी अधिक होता है ना, एक सौ चार लिखो, सौ से कितना अधिक है चार ना, चार अधिक है, इसमें चार और जोड़ दो, कितना हो गया एक सौ आठ, तो यहाँ पे लिखो एक सौ आठ, ठीक है। उसके बाद इस चार का वर्ग कर दो, चार चौके सोलह, तो दस हज़ार आठ सौ सोलह इसका उत्तर आया। अब आप एक सौ चार को एक सौ चार से गुणा करके देख लो दोस्तों, वही आपका उत्तर आएगा दस हज़ार आठ सौ सोलह, ठीक है ना। एक सौ चार को जब आप एक सौ चार से गुना करोगे तो आपका आंसर आएगा दोस्तों दस हज़ार आठ सौ सोलह। दोबारा बता देता हूँ एक बार ट्रिक, एक सौ चार का वर्ग निकालना है तो कुछ नहीं करना, सबसे पहले ये देखो कि सौ से ये कितना अधिक है, एक सौ चार, सौ से अधिक है चार, तो उसमें हम जोड़ेंगे चार, तो बन गया ये एक सौ आठ। अब देखो दोस्तों एक सौ आठ जो है वो यहाँ पे लिख दो एक सौ आठ, और बाद में जो लास्ट नंबर है चार, उसका स्क्वायर और कर लो, चार चौके सोलह। इसलिए मैंने बोला दोस्तों एक से तीस तक स्क्वायर याद होने चाहिए, क्योंकि इसके यहाँ पे आप मान लो कुछ और होता तो उसका स्क्वायर आपको याद होता ना, तभी आप इस ट्रिक को कामयाब कर पाते। अब देखो कुछ ही सेकंडों में हमने पता लगा लिया कि एक सौ चार का जो वर्ग है वो दस हज़ार आठ सौ सोलह होता है। और यही आप ऐसे ट्रिक करते ना, ये तरीका जो करते हैं एक सौ चार गुणा एक सौ चार, गारंटी देता हूँ आपकी एक मिनट तक आपका समय बर्बाद होता है और आपकी कैलकुलेशन में गड़बड़ी आ जाती, ठीक है ना। तो ट्रिक याद रखो कि सौ से जितना ज़्यादा है, देखो याद रखो स्टेप लिख लो कॉपी पे, सौ से जितना ज़्यादा है वो उसमें जोड़ेंगे, उसके बाद में वो लिखेंगे जो आया है, उसके बाद में लास्ट वाले का स्क्वायर कर देंगे, हमारा आंसर हो गया जस्ट इन दस सेकंड। दोस्तों दस सेकंड में हम अपना किसी भी नंबर का स्क्वायर ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है।
अगला आ गया 103, फटाफट बताओ 103 का वर्ग क्या होगा। देखो 103 कितना ज़्यादा है, 100 से 3 ज़्यादा है तो उसमें 3 हम जोड़ेंगे। सबसे पहला चरण जो है वो जोड़ने का है, तो 106 आ गया, तो यहाँ पे लिखो 106। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखना, यहाँ पे लिखा है 106। अब 3 का स्क्वायर तो 9 होता है, लेकिन यहाँ पे तो 2 का जोड़ा होना चाहिए दोस्तों, तो हम लिखेंगे 0 9, ठीक है ना। मतलब लास्ट के नंबरों में 2 का जोड़ा होना चाहिए, शुरू में 3 नंबर और लास्ट में 2 नंबर का जोड़ा होना चाहिए, टोटल 5 नंबर होने चाहिए। लेकिन इसका अपने ट्रिक करते हैं ना, तो 100 से 3 ज़्यादा यानी कि 106, 103 जो है वो 100 से 3 ज़्यादा है, उसमें 3 जोड़ा 106 हो गया। अब फिर 3 का स्क्वायर आप लिखोगे 9, तो हमारे पास तो नंबर होने चाहिए 5, यहाँ पे नंबर है 4, 1 2 3 4, तो 1 आ जाएगी 0। अब आप कैलकुलेटर में करके देख लो, 103 का जो वर्ग है ना दोस्तों वो 10,609 ही होता है। कितना होता है दोस्तों, 10,609 ही होता है। क्लियर, आगे बात समझ में, मजा आ रहा है ना ट्रिक करने में। एक बार दोबारा बता देता हूँ जिन भाई बहन को नहीं आई है उनके लिए। देखो दोस्तों 100 से 3 ज़्यादा था तो जितना ज़्यादा होता है वो हम उसमें जोड़ते हैं, तो कितना हो जाएगा ये 106। अब 106 आप यहाँ लिख लीजिए 106। उसके बाद में 3 का स्क्वायर होता है 9, लेकिन लास्ट में 2 संख्या लिखनी है तो 0 9 लिखेंगे अपने, ठीक है। तो 103 का जो वर्ग है यानी कि 103 का जो स्क्वायर है वो आपका आता है 10,609। कितना आता है दोस्तों, 10,609। है ना मज़ेदार ट्रिक। धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे ना दोस्तों तो आपकी स्पीड बन जाएगी, फिर आपको इतना टाइम लगेगा भी नहीं, इससे भी जल्दी कर दोगे आप। 108 का वर्ग है, फटाफट निकाल दोगे अब तो। कैसे, 108 में 8 जोड़ा, क्योंकि 108 जो है वो 100 से 8 ज़्यादा है, तो ये बनेगा 116। तो यहाँ पे लिख लो 116 और 8 का वर्ग होता है 64, तो 11,664 इसका स्क्वायर आ गया, वर्ग आ गया। है ना मज़ेदार ट्रिक। ये number system का पार्ट चल रहा है दोस्तों अभी। तो 11,664 जो है वो 108 का वर्ग होता है, यानी कि 108 का स्क्वायर जो है वो होता है 11,664, ठीक है ना। है ना मज़ेदार ट्रिक कि जितना 100 से ज़्यादा है उसमें वही जोड़ दो। 108 8 ज़्यादा था तो 116 हो गया, उसके बाद आठ आठ चौंसठ, देखो अब 5 नंबर हो गया ना, 1 2 3 4 5। आगे बात समझ में। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट हम बात करते हैं जिसमें 3 नंबर का जोड़ा आ जाए। ध्यान से देखना, 3 नंबर का आ जाए। अब देखो 113 का वर्ग निकालना है, 113 कितना ज़्यादा है 100 से, 13 ज़्यादा है ना, तो 113 में आप 13 और जोड़ोगे तो कितना बन गया 126। अब 126 तो आप यहाँ पे लिख दो दोस्तों, लेकिन यहाँ पे देखो 13 का वर्ग जो है, लास्ट वाला नंबर क्या है 13। अब 13 का वर्ग जो है दोस्तों वो होता है एक सौ उनहत्तर, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे वर्ग याद किया हुआ यहाँ पे काम आ रहा है। देखो 13 का वर्ग सीधा मेरे को याद था एक सौ उनहत्तर, तो इसका आंसर आया दोस्तों 126, एक सौ उनहत्तर। लेकिन वर्ग तो ये नहीं होता 113 का, वर्ग होता है एक सौ सत्ताईस उनहत्तर। तो कैसे करेंगे दोस्तों, ट्रिक याद रखो, ये जो बीच वाला जो नंबर है ना ये वाला, हमें तो दो नंबरों से मतलब लास्ट वालों से, ये बीच वाला नंबर इसके ऊपर हासिल में चला जाता है, तो कैसे जाएगा एक सौ छब्बीस एक सौ उनहत्तर ऐसे हो जाएगा। ये, ये नंबर है ना ऐसे बन जाता है फिर ऐसे, ठीक है ना। तो अब देखो क्या हो जाएगा, छः और एक सात, ठीक है। अब इसको जोड़ लो, एक दो छः और एक सात और एक छः और एक नौ, ठीक है ना, यानी कि ये और ये जुड़ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो एक सौ सत्ताईस उनहत्तर यानी कि बारह हज़ार सात सौ उनहत्तर जो है वो एक सौ तेरह का वर्ग होता है। क्या होता है दोस्तों, एक सौ तेरह का वर्ग होता है। क्या होता है, एक सौ तेरह का वर्ग बारह हज़ार सात सौ उनहत्तर होता है। नहीं समझ में आई कोई दिक्कत नहीं है, एक बार फिर बता देता हूँ दोस्तों, ध्यान से देख लो। एक सौ तेरह, तेरह ज़्यादा है ना, तो इसमें आप तेरह जोड़ दो तो कितना कितना बना, एक सौ छब्बीस बना। यहाँ पे लिख लो एक सौ छब्बीस। अब तेरह का वर्ग क्या होता है, लास्ट वाली दो संख्या का वर्ग करना है, तेरह का वर्ग क्या होता है, एक सौ उनहत्तर होता है। लेकिन यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर आ गए, हमें चाहिए कितने, पाँच चाहिए। तो एक काम करो, जो ये जो नंबर होता है ना, इधर से देखो दो नंबर छोड़ के तीसरा जो नंबर होता है वो चौथे नंबर पे हासिल में आ जाता है, तो ये हो जाएगा एक सौ छब्बीस एक हासिल छः नौ, ठीक है ना। तो इसको आप जोड़ दो, छः और एक सात, बाकी एक ऐसा कैसा रहेगा, तो बारह सात सौ उनहत्तर। तो इसका मतलब क्या है, एक सौ तेरह का वर्ग हो गया बारह हज़ार सात सौ उनहत्तर, ठीक है दोस्तों। आगे ट्रिक समझ में। चलिए अब एक सौ पंद्रह का और निकाल के बताता हूँ मैं आपको। एक सौ पंद्रह कितना ज़्यादा है, पंद्रह ज़्यादा है ना, तो इसमें पंद्रह और जोड़ो तो कितना हो जाएगा दोस्तों, एक सौ तीस। तो यहाँ पे लिखो एक सौ तीस और पंद्रह का स्क्वायर होता है दोस्तों दो सौ पच्चीस, ठीक है ना। अब क्या करना है, सिंपल सी बात है, ये इसके ऊपर हासिल में चला जाएगा तो एक सौ बत्तीस पच्चीस, तो तेरह हज़ार दो सौ पच्चीस आ गया। तो अब देखो सिंपल सा पता लग गया कि एक सौ पंद्रह का जो वर्ग है, यानी कि जो एक सौ पंद्रह का जो स्क्वायर है वो होता है दोस्तों तेरह हज़ार दो सौ पच्चीस। दोस्तों मजा आ रहा है क्या ट्रिक सुनने में? देखो ट्रिक कितनी दमदार है ना, दासू ट्रिक है ना। अगर अच्छी लग रही है ना तो दोस्तों वीडियो में कमेंट जरूर करना, ठीक है। आपकी कमेंट से यार मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है कि चलो लोगों को समझ में तो आया है ना। और मेरी कोशिश रहती है कि मेरी क्लास में मैं जितने भी स्टूडेंट हैं उनमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम उनके दिमाग में मैथ का डर जो है वो खत्म कर पाऊँ, ठीक है ना। अब देखो एक सौ पंद्रह का स्क्वायर फटाफट आ गया तेरह हज़ार दो सौ पच्चीस, ठीक है दोस्तों। अब ये देखो एक सौ दो का वर्ग निकालना है, एक सौ दो का वर्ग कैसे निकलेगा, एक सौ दो दो ज़्यादा है सौ से, तो ये हो जाएगा एक सौ चार, तो यहाँ लिखेंगे एक सौ चार और दो दूनी चार, तो जीरो चार, ठीक है ना, तो दस हज़ार चार सौ चार, ठीक है दोस्तों। तो ये था दोस्तों आज की मेरी number system की पहली वीडियो। कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। चैनल पे आप नए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साइड में बेल आइकन उसको भी दबा लो। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे लोगों का कमेंट है कि सर सारी वीडियोस कहाँ मिलेंगी हमें, तो सारी वीडियोस आपको मिलेगी इस चैनल पे जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपके पास वीडियोज़ की भरमार है दोस्तों, पूरा स्टोर है, ठीक है, वहाँ जाके देखो। इसके अलावा दोस्तों आप प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। कोई भी क्वेरी है दोस्तों आप मुझसे बात करना चाहते हो तो उस मेरा कॉन्टैक्ट भी जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो, मैथ अच्छी तरह समझ में आया क्या, ठीक है, कमेंट जरूर करना, मुझे आपके कमेंट का वेट रहेगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर।